अलो बच्चों जैहन आज हमारा बच्चों अगला लेक्चर फश्टीर का होगा फश्टीर बच्चों मैंने जो एटामिक की स्ट्रक्चर का चेप्टर सुरू किया था उसमें बच्चों एटामिक स्ट्रक्चर का सुरूगात हो चुकी थी जिसमें हमने जेजे थामसन एटामिक मॉडल पढ़ा था बच्चों जिसे आप वाटर मेलन मॉडल कहते हैं बच्चों आज उसके आगे हम सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों रधर फोर्ड एटामिक मॉडल पढ़ा हैं अब जेज इस में इलेक्ट्रन धस्यbeiter होते हैं ये तो काफी आप्जेशन प्लूर रहा बच्चों थो रधर फोर्ड ने अपना मॉडल दिया बच्चों उस मॉडल का नाम उन्होंने किस से दिया बच्चों सोलर सिस्टम से अब सोलर सिस्टम मॉडल भी करते हैं या इसे प्लेनेटरी मॉडल भी करते हैं बच्चों तो इसका नाम है बच्चों सोलर सिस्टम सिस्टम मॉडल भी कहा जाता है बच्चों या इशी को प्लेनेटरी रेने टी मोडल भी कहतें के लेकशनी का मतलब क्या होता ग्राह तो इसे सोलर सिष्टम model या graph model भी कहते हैं अंग्रेजी में से solar system model और या plane अब उन्होंने क्या किया था बच्चों next topic में alpha ford alpha experiment से बच्चों मैंने क्या निकाल लिया था याद है मैंने nucleus की खोज कर दिया था बच्चों जैसे nucleus की खोज हुई तो जे जित रदर ford ने बच्चों 2011 में अपना एक model प्रस्तु तया जिसे कहते हैं बच्चों rather ford atomic model जिसे प्लेनेटरी model भी कहते हैं या ग्रही model जिसे कहते हैं या solar system model सौर mental में क्या होता है है और उसके चारो तरफ अपनी अपनी कच्छाओं में प्लेइनेट्स चक्र लगाते रहते हैं कभी भीर्टे और इस अपना अपना मौडल यह बच्चों, तो अगर मैं solar system को देखू बच्चों, तो sun center में होता है, और इसमें तमाम तरह के जो planets होते हैं बच्चों, अपने अपने आर्बिट में चक्कर लगाते हैं, यहाँ पर यह सब क्या हैं बच्चों, planets हैं, planets हैं, अब यह जो planets हैं, यह अपने अब यहाँ पर उस sun को बच्चों उन्हों ने क्या कहा है? अपने model में nucleus और इन planets को क्या कहा है? electron तो अगर मैं इस model को खिचू बच्चों तो बीच में एक positive dense material होता है यादे बच्चों जिसमें proton और neutron भरे होते हैं और neutron neutral होता है, proton positive होता है बच्चों इस प्रकार से ये nucleus positive charge होता है और इसके चारों तरफ अच्छा खासा area होता है याद करो बच्चों, मैंने alpha is correcting experiment बता था atom के चारों और vacant area जादा होते हैं बच्चों और इसमें ये देखो, electron बच्चों इसमें चक्कर लगाते हैं ये क्या हैं बच्चों? electron हैं और ये electron बच्चों एक circular, circular path पर क्या बोला? circular path होता है बच्चों जिसे इन्होंने आरबिट सब्द दिया बच्चों आरबिट या कच्छा या cell या कोस कुछ भी रह सकते हैं अब ये इनका रदरफोर्ड का बच्चों रदरफोर्ड atomic model है येही इनका atomic model है बच्चों और ये आपका क्या है बोलो? solar system है बच्चों तो इसी लिए अब यहाँ पर sun को इन्होंने nucleus माना बच्चों यहाँ पर ये क्या होता है बोलो? nucleus है बच्चों यहाँ पर क्या है sun? यहाँ है प्लेनेट, यहाँ क्या है बच्छों, सवाल यह उखता है बच्छों, यह क्यों एक निश्चित आर्विट में खूंके हैं, तो ज़रा चेक करना बच्छों, अगर मैं किसी एटम को देखूं बच्छों, तो सेंटर में निफलियस है भी आपने देखा, इलेक्ट्र यह है बच्छों, मान लेते हैं, इसका कुछ मास भी तो होगा बच्छों, और यह चक्कर लगा रहा है, स्पॉन्टेनियसली बच्छों, स्वाता घुमता रहता है, अब इस पर दो बल लगता है बच्छों, एक फोर्स तो इसके निउकलियस खीशता है, क्यों? क्योंकि इस इसमें पास्टिव है, यह निगेटिव है, फोर्स आपर ट्रेक्शन होता है बच्छों, उलंबीक फोर्स लगता है, या इलेक्ट्रोस्टेटिक फोर्स, और यह है बच्छों, जो सेंटर की तरफ लगता है, इस पोर्स को सेंट्री पिटल फोर्स कहते हैं, बच्छों, सें centripetal force atomic number electron के charge का square और कितनी distance पर है बच्चों ये distance r है उसके square root के reciprocal होता है बच्चों ये centripetal force लग रहा है जो केंदर की तरफ लगा है बाहर की तरफ एक force लगता है बच्चों जिसे centri-fugal force कहते हैं centri-fugal force बच्चों और ये centri-fugal force ये बराबर होता है बच्चों mv square by r अर्थात m क्या है बच्चों ये अमाल लेते हैं यहां पर कोई बच्चा tangential draw करेगा तो ये तरिया करेखा किसको दिखाती बच्चों velocity को दिखाती है तो ये velocity है और ये r इसके distance है nucleus और electron के मद बच्चों center से और इसके बाद m क्या है बच्चों electron का mass अब सोचो बच्चों अब इस electron पर दो force लग रहे हैं एक बाहर की तरफ लग रहा है centrifugal force और अंदर की तरफ लगा है centrifugal force जब दोनों बराबर हो जाते हैं बच्चों तो magnetic force क्या होता है मतलब की जब बच्चों यहां पर जो EM V square by R is equal to ZE square upon R square दोनों force बराबर हो जाते हैं बच्चों तो यह electron अपनी एक नेशित आर्बिक में घूमता नजर आता है बच्चों तो आपने देखा बच्चों की solar system model क्या है जिस प्रकार sun के चारों तरफ planets चक्कर लगाते हैं उसी तरह से nucleus के चारों और क्या लगाते हैं बच्चों electron अपनी एक निशित आर्बिक में चकर लगाते हैं इस आर्बिक यह सर्कुलर पाथ होता है बच्चों और इन्होंने बताया कि किसी electron पर बच्चों दो force लगातार लग रहे हैं और इक पल हैं और कौन-कौन सा centrifugal बाहर की तरफ, centrifugal अंदर की तरफ लग रहा है और दोनों का मान बराबर हो जाता है तो वह electron अपनी निशित आर्बिक में घूमता बच्चों अब इसके मेन पॉइंट क्या है उसको हम देखते हैं बच्चों पहले तो आप इसका सार्टी ले ले लिजिए कि अप चर्ण विए रदर फोर्ड के अंसार होता क्या है बच्चों पाहला प्वान देखो at the center of atom बच्चों, atom के केंडर में, क्या बोला? परमाण के केंडर में, एक धन आवेसित द्रब्यमान उपसित होता जिसे क्या कहते बच्चों? nucleus, a positive positive charge, body present, body present, इसे कहते हैं बच्चों nucleus, अब हिंदी में समझे बच्चों, किसी परमार के केंदर में बच्चों एक धन आवेशित, रब्यमान उपस्तित होता है, जिसे मैं क्या कहता हूं बच्चों, nucleus, दूसरा point क्या है, जितने भी fundamental particle है, बच्चों, याद करो, मनें दो तरह की fundamental particle बता था, कौन कौन से stable और unstable, आज की डेटर बच्चों, 200 से अधिक fundamental particle गया थे, तोड़े, अबाव टू, more than 200 fundamental particle, इन विच, जिसमें से बच्चों, दो तरह की stable fundamental particle होते है, stable और unstable, अस्थाई और अस्थाई, stable क्या थे, जो अपने चार्ज को बनें बदलते हैं, तोटा, न्यूटान, इलेक्टान, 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 किनी stable थे, बाग़ी साबानी stable थे, बच्चों, और ध्यान रहे, मज़े की बात देखो, नजरफोर ने बताया, बच्चों, कि एलेक्टान को छोड़ करके, समस्त पार्टिकल जो होते हैं, फंडामेंटल पार्टिकल बच्चों, वो न्यूक्लियस में पार जाते हैं, क्या बोला, एक्सेप्ट एलेक्टान, और फंडामेंटल पार्टिकल प्रेजंट इलेक्टान को छोड़ कर, समस्त मूल कर, हर समय ना भी पार जाते हैं, बच्चों, तो इन्होंने क्या लिखा, आल थे, फंडामेंटल पार्टिकल, पार्टिकल प्रेजंट इन न्यूक्लियस बच्चो except electron electron को छोड़ करके समस्त मूल कर कहां पर पाया जाते हैं बच्चो और electron क्या करते हैं electron एक particular orbit में circular path पर चक्र लगाते हैं जिसे कच्छ पोस या cell कहते हैं बच्चो या orbit तो electron move around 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 the nucleus in circular path in circular path बच्ची called क्या बच्चो और orbit ये से क्या कहा बया orbit तो electron nucleus के बाहर बंद वित्ताकार पर पर चक्र चलाते हैं बास उसी पहते हैं बच्चो से लिया orbit चौथी बात उन्हों ने बताया बच्चों किसी भी atom में electron का weight बच्चों तो proton neutron के अपे शक्रित निगेंड होता है तो proton neutron ही तो nucleus में पाए जाते हैं बच्चों age equal to p plus क्या होता है बच्चों एन इसलिए atomic weight nucleus के बड़ाबर होगा बच्चों याद रखेगा जब पांच भी पॉइंट इन्हों ने बताया था बच्चों जो proton neutron पाए जाते हैं उसको collectively एक नाम देते हैं बच्चों जी से कहते हैं नूक्लियों तीगा ये इस्टेवल फंडामेंटल पार्ट के ले होते हैं बच्चो proton and neutron collectively called क्या बच्चों नूक्लियों क्या कहते हैं नूक्लियों बच्चों याद रखेगा बहुत important point है नूक्लियों क्या है बच्चों proton plus neutron ठीक है और अब क्यों चक्कर लगाते हैं एक particular part पर चुकी इनका centripetal force अब अभी kendribal जो नाभी की तरफ लगता है दोनों बराबर हो जाता है centripetal force centripetal force आपस में बराबर हो जाते हैं बच्चों इसलिए वो एक निशिक आर्बिट में क्या करता है चक्कर लगाता है बच्चों तो ये तो घदरफोड का atomic model है बच बच्चों आर ये है atomic radia 10 power minus 10 meter के range में होती ही बच्चों ठीक है और और nucleus radia 10 power minus 15 meter या 13 cm के आसपास होती ही बच्चों तो ये कंगर स्ट्राम के होती है फर्मी के परास में होती ही बच्चों याद रखेगा ये पर पिछले turn पर हमने बता दिया था बच्चों तो चली फड़ बच्चों अब इसका drawback क्या है बच्चों कमिया डिफेक्ट क्या है जरा उसको हम देखते हैं तो question आता है बच्चों what is a drawback of rather for atomic model क्या कमिया थी तो जरा चिप करना बच्चों कमिया क्या थी जरा देखूं पहली कमी यह है बच्चों एक scientist था Maxwell बच्चों उसने एक theory दिया था बच्चों जिस theory का नाम इलेक्ट्रो डाइनमिक theory है बच्चों एक इलेक्ट्रो डाइनमिक theory कहते हैं बच्चों अब बिद्दुत गतिज सिध्धांत बच्चों एक इलेक्ट्रो डाइनमिक theory यह क्या कहती है जरा इसका मतलब संच बच्चों यह कहता है कि जब भी कोई charge particle है बच्चों एलेक्ट्रों है बच्चों तो attraction force बढ़ता है द्याने बच्चों मैंने आपको पताया था attraction force energy में reciprocal होता है बच्चों अगर attraction force घटा ठीक है तो energy क्या होई बढ़ देगी अब अगर energy धीरे धीरे घट रहे तो attraction force क्या होगा बच्चों बढ़ेगा ठीक है चुकि एलेक्ट्रों अब उस नाभ पान लो यह nucleus है बच्चों अब एक electron घूम रहा था तो यह क्या करेगा अपने energy को बच्चों यह radiate करता रहता है लगाता है जिसके energy धीरे कम होती है तो जब energy सी घटेगी तो इस nucleus और इस electron के मद्ध attraction force बढ़ जाएगा तो होता क्या है जब धीरे धीरे यह कम होता जाएगा तो यह electron बच्चों nucleus की पास आता रहेगा और इसमें jump कर जाता है तो यह है बच्चों इसमें रहता है proton यह electron यह बदल जाता है बच्चों neutron में लेकिन ऐसा possible नहीं होता बच्चों अगर ऐसा possible होता अगर इसके अनुसार देखते है बच्चों रधर फोल्ड के अनुसार तो इलेक्ट्रोडाइनमिक्स थेरी तो यही कहती है कि यह रेडियेट करता है एनर्जी का हर समय लगाता है उसके अनर्जी कम होगा एक्ट्रेशन फोल्ड बढ़ेगा जंप करके तो एटम का स्थित्थी खतम हो जागा सारे के साथ दोनियम नीट्रान ही रहेंगी लेकिन ऐसा होता नहीं है इसका इसक्रानेशन बच्चों रदर को नहीं दे पाए ठीक है तो दूसरा क्या था जरा देको बच्चों हाइड्रोजन इस्पेक्ट्रम हाइड्रोजन इस्पेक्ट्रम क्येल रहती है डाइड्रोजन इस्पेक्ट्रम इस्पेक्त्रम की व्य आप्ताया द sentence अनुछ रहती है इसकी व्याक्थ्या बच्चों नहीं कर पनीच होना चाहिए इसकी के व्याक्थ्या चाहिए बच्चों कांटीनिवस होना चाहिए बच्चों कांटीनिवस हाइडोजन स्पेक्ट्रम होता है लेकिन रियल में क्या होता है बच्चों को इसरी बात उन्होंने बहुत important चीज मिस कर दी थी बच्चों, जब इनों ने कहा electron orbit में घूमते रहते हैं particular में, तो कितने electron किस orbit में रहेंगे, एक एटा में तो बहुत धेर सारे electron होते हैं, तो electronic configuration का कोई distribution of electron यहाँ पर explain नहीं किया गया बच्चों, तो यहाँ पर जो distribution है बच्चों, distribution, मतलब भीतरन, division of electron in, electron in orbit, cannot explain बच्चों, कहने का मतलब कि एक परमान बच्चों धेर सारे electron होते हैं, तो किस कच्चा में कितने electron हों, इसका भी विबरड़ों नोंने नहीं दिया बच्चों, और चौथी सबसे important चीज़ है बच्चों, जब किसी atom को energy दी जाती है, क्या बोला, तो उसमें से बच्चों, electromagnetic वे, बिद्बुश चुम्बक की तरंग जैसे प्रकास, radio waves, यह सब निकलती हैं, अब क्यों radiation करता है, इसकी व्याक्षा भी नहीं दिया बच्चों, तो when energy supplied बच्चों, supplied to the atom, जब atom को energy दी जाती है, इत रेडियेट बच्चों, यह निकालता है, उस सर्जित करता है, electromagnetic wave, बिद्बुश चुम्बकी तरंगों का उस साजन करता है, जैसे light है, बच्चों, x-rays हैं, सब बिद्बुश चुम्बकी तरंग है, इसको एक आसां से दूसर आसां जाने के लिए मादम जरूर नहीं होता, बच्चों, इसका भी explanation बच्चों यह नहीं देता, तो पहली ब जी दी जाती है, तो उसमें से electromagnetic wave क्यों ही कलती है, इसका भी explanation नहीं दिया, और इसी को explain किया है, बच्चों, बोर, तो अगला जो हमारा आएगर lecture, उसमें बोर atomic model होगा, बच्चों, बस आज की मुलाकाते हैं तक अच्छा लगे, तो response ना, thank you, बच्चों.